bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar विदेश दौरे से पहले दिल्ली में एनडीए की बैठक में शामिल होंगे। इस बैठक में nitish kumar सीट शेयरिंग को लेकर चर्चा करेंगे। ये अहम बैठक बीजेपी नेता अमित शाह के घर हो सकती है। आपको बता दें, ये सियासी गलियारे से जुड़ी एक अहम खबर है। मुख्यमंत्री nitish kumar बुधवार की शाम को दिल्ली जाने वाले हैं। जानकारी के अनुसार 6 मार्च को नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम में भाग लेने के बाद शाम को nitish kumar पटना से दिल्ली रवाना हो जाएँगे। वहीं 7 मार्च की सुबह वो विदेश के लिए रवाना हो जाएँगे। बताया जा रहा है कि बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व के साथ उनकी मुलाकात हो सकती है। विदेश दौरे पर जाने से पहले nitish kumar लोकसभा चुनाव 2024 के लिए एनडीए में सीट शेयरिंग और उनकी पार्टी जेडीयू यूके के हिस्सेदारी से संबंधित मसले को हल कर लेना चाहती है। आपको बता दें, nitish kumar सात दिनों की सरकारी दौरे पर यूनाइटेड किंग आपको बता दें, nitish kumar सात दिनों की सरकारी दौरे पर यूनाइटेड किंगडम जाने वाले हैं। इसके लिए उन्होंने अपना पासपोर्ट भी अपडेट करा लिया है। nitish kumar स्कॉटलैंड में बन रही साइंस सिटी का अवलोकन करेंगे और उनके साथ अधिकारियों की टीम भी वहाँ मौजूद होगी। nitish kumar के दिल्ली जाने की खबर की पुष्टि राज्यसभा सांसद संजय झा ने की है। विधान परिषद चुनाव के लिए नामांकन दाखिल किए जाने के बाद संजय झा ने मीडिया से बात करी और उन्होंने बताया कि बुधवार की शाम छह बजकर चालीस मिनट पर सीएम दिल्ली के लिए रवाना होंगे। बीजेपी नेताओं के साथ मुलाकात की संभावना पर जानकारी नहीं होने की बात भी उन्होंने कही। इधर सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि सात और आठ मार्च को दिल्ली में बीजेपी के शीर्ष नेताओं की बड़ी बैठक हो सकती है, जिसमें लोकसभा चुनाव के सीट बंटवारे को लेकर मंथन होगा। इसमें bihar के उम्मीदवारों पर भी चर्चा होने वाली है और 8 मार्च के शाम को दिल्ली में बीजेपी के केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होगी, जिसमें bihar के उम्मीदवारों के नाम फाइनल हो जाएँगे। तो बीजेपी की दूसरी लिस्ट में जो जारी होने वाली है, उसमें यह भी संभव है कि bihar के नेताओं का भी नाम तय हो जाए। उससे पहले बीजेपी अपने सहयोगियों से भी बात करने वाली है। वहीं nitish kumar bjp की लिस्ट फाइनल होने से पहले एनडीए में अपनी हिस्सेदारी फाइनल कर लेना चाहते हैं। इंडिया गठबंधन में रहते हुए सीट शेयरिंग पर nitish kumar तब भी बहुत सजग थे और अब एनडीए में आने के बाद भी वो सीट शेयरिंग को अहम मुद्दा मानते हैं।